अपनी पसंदिदा फिल्मों को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Play Movies, बेल आइकन को दबाएं कुछ तंका हो, कुछ हम कही कुछ तंका हो, कुछ हम कही कुछ है तो यहां से निकल चले मालेक से नहीं कि वह बारीश जाड़ा तेज़ हो रही यह रही है यह सौ साल पूराना बांध है अंग्रेजों के जमाने का इसलिए अब तक चल रहा है लेकिन और नहीं चलेगा पिछली बारिश में भी मुश्किल से पानी का प्रेशर संभाल पाया था और इस साल भी अच्छी बारिश के आसार नजर आ रहे हैं और रिपेरिंग करने के पर बात हो जाएगा जिशनों परताब जी के खेट भी तो उसी तरफ है नए ने मेरे खेटों के कोई फिकर मत करो गाओ सलामत रहे बस बोलिए विरंदर परताब जी आप क्या कहते हैं मुझे मनजूर नहीं है उनसे कहिए कि उनका जो भी नुकसान होगा मैं भरपाई कर द जब हमारे गर में आग लगी थी उस वक्तो कोई नहीं आया आग बुझाने तुम मिंजीनियरो बांद को बचाने का कोई दूसरा तरीका दूड़ो हमारी फसलों को रत्ती भर नुकसान नहीं कोईचना चाहिए बस चलिए दाओ जी अ तुम भी जाओ यहां से वर्ला काट क जाओ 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 जा गोविन उन्हें कुछ चाहिए अपने आप तो तेरे मालिक एक लास पानी भी नहीं मांगेंगे पूछूंगा तो हमेशा कितर ना ही बोलेंगे पानी लाओं साब जी तुमारी मालकिन ने दवा ले ली मुझे तो पहले ही पता था मालकिन आपके खाने का पूछेंगी आप उनके दवा का पूछेंगे मुझे तो कोई पूछ था ही नहीं दूदलाओं गर्मा गर्म नए गो उपर से शुक्र निचले स्थान पर बैठा हुआ है, मन की शान्ती हो कैसे सकती है इसलिए तो आपको बुलाएं ना पंडी जी, आप ही कुछ उपाए बताएं उपाए तो मैं पिछले पांस साल से बता रहा हूं गुविंद लेकिन जजमान मेरी बाथ हामेशा टाल देते हैं देखिए, मेरा कहना मानिए, अपना सस्थी पूरती का उत्सो मनाईए सारे नाते रिष्टेदारों को बुला कर, नौगरों की शान्ती का पाट करवा दीजिए घर में रौनक होगी, तो बीबी जी की तबियत जो नरम गरम चल रही है न, वो भी अच्छी हो जाएगी ठीक ही तो है साब जी, कुछ नहीं है तो मालकीन की तबियत का खायल करके तो मान जाईए ठीक है गोविन बुला लो सबको अफ़ो एलो ये बॉटल रख दो इसे भी रखो और ये बिस्केट लो आपके अलावा वहां सभी लोगा पहुचे होंगे क्या सुचेंगे वो लो क्या आपको बिल्कुल पड़ी नहीं है आपका कौनसा बाबुजी के सब खुन का रिष्टा है अफ़ो तुम भी कैसी बाते करे रतना ऐसे कोई भी नहीं सोचेगा और सभी जानते हैं बाबुजी के काम से यहां पर रुका हुआँ अच्छा तुम तुमसा एक हुआँ पले कि अप्रा माइट बढुआरी से सरभी जाजाए के का मैं वहार में वहार नहीं फुमतिख़ने इसल गया कि प्लेणे की मर्सनो जायां मर्णा रिमनेल का यह किम थो टूर। यह मैं पहल वने को प्लेसे निकल जाएगी अपले ठीके व्लया च्मनल बाबुजी ये बताईये, गन्ना पकाती नहीं तेरे खाने लायक तो पकी गया होगा अरे गोवेड, तुम यही एखड़ा हूँ नैना बेटी आने से पहले खेट से गन्ना तो मंगवा लो मुझे तो पहले ही बता था नैना बीटी आने से पहले ही मैने खेट से गन्ना मंगवा लिया है ताथू, अपनी घड़ी निकाले है लो भाइक, ये लो मैं आपके लिए कड़ी लेकर राई हूँ वाँ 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 कैसी लगी? अरे घड़ी तो बहुत अच्छी है लेकिन इतने पैसे ख़श करने की क्या ज़रूरती है कौन से मेरे पैसे लगे पिल तो डाड़ी नहीं चुका है ना अर्स नो डॉक्टरी साइबा तुम्हारी डॉक्टरी कहां तक पहुंची ए अपना छोटु है ना चोटु पहली से दूसरी दूसरी से तीसरी इसरी से चाउती में पहुंच गया लेकिन मंगला भीटिय की डॉक्टरी अभी तब बुरी नहीं हुई कोविन डॉक्टरी करने के लिए पाच साल लगते है चोड़िये चोड़िये कोई अगर दिल लग अगर पड़े ना तो साल दो साल बहुत हो गए यह सब आपके लाड़ प्यार का नतीजा है तटू पैसे कोविन दादा की पास सची है क्या कि आपने मुझे बिगाड कर क्यों दद्धू की शुष्टीपूर्थी के मौके पर हम दद्धू और ददीमा की शादी फिर से करा दे है वाँ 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 अगर शुनली है दुमने घ्राख चौपाएंगे और सब को मलाइंगे और को दूम्दाना का होगा बैंट बाजा बजेगा और अतिश बा क्या यह कुट्टों के लिए गासपूस गासपूस आएगे परेशे हट जा जाके मंदाल लेगा बाबुजी आपका नाश्टा अरो रुद्र कुट्तों को कुछ खिला पिला कर चुप करा वेकार्मी कुछ दवार है इसलिए चलवारा उताई जी रमिशा परажи यह तो खुश्यों का राग है उस घर के मालिक और मालकिन पर शादि कर रहे हैं पाउ कबर में लटक रहे हैं बुठे बुड़िया के और शादी रचाने चले हैं अरे फेरे फेरते ही राम नाम सत्य हो जाएगा मा यह कहने बक्से में रख देती हूं मा इंदर भैया के याद आ रही है पच्ची साल बेद के इस बात को आपको अभ्यून की याद आ रही है अज़ित सताती है हाँ बेटी है इंसान चले जाते हैं उनकी याद रह जाती है जिस तरह पच्ची सालों से जंजीर इस ढबे में बंद है उसी तरह उसकी याद मेरे दिल में कैद है काश मैं इंदर के परिवार को एक बार देख पाती है आपकी वज़े से आपकी जित की वज़े से मालकी ने तनी दुखी है अरे पच्ची साल गुजर गए उस बात को आप तो गुस्सा दुख दीजिए मालकी ने एक बार इंदर बाबो के परिवार को देखना चाहती है वो जो इस घर के सुक शांती मान सम्मान सब को मिट्टे में मिला कर चला गया उसके लिए तुमारी मालकीन को क्यो इतना प्यार उमणा रहा है वो बेचारा तो इस दुनिया में ही नहीं रहा उसके लिए बुरा बला मत बोलिए वही दुनिया में नहीं रहा तो किसे देखना चाहती हो क्यों बेटा नहीं रहा तो उसके बाल बच्चे क्या हमारे बच्चे नहीं रहे आज तक नहीं रहे तो आज अचानक क्या हो गया ह अब तक जीने की एक आसी थी मन में लेकिन अब लगता है उन्हें देखे बगारी मर जाओकी मां मां सुनो तो मंगला जाओ गोविन जाओ मुंबई वालों के भी तार भेज़ दो मैं दूसरे से जुदा हो जाओगे और कल नजाने कहा होगे I'm really sad this is the last day of college Hey you, by the way we'll miss you, we'll really miss you Miss Jade Lay! एमस्तान करते है इसने सबूरा कोmal से दूपर को मैं च्zę ला किम कि शोरा कि मैं चला मैं धीवा, ना मैं आव आर ओस्तान की ओेल Correct यहाई हाई है सकत्री जलिए के ज़द सबूर का मैं Been जज्मित हाई जुठी रेया रारारारारा, मैं दीबाना, मैं आवारा, सबका दिल चुरा के मैं चला Hello, hello, hello Mrs. Aghargar We all know you love purana cricketer Ka Vaskar But we are very very sorry to tell you There is no one greater than Apna Sachin Tendulkar Hey! Voh din voh bahar yaad aai College ka malhaar yaad aai Canteen ki takraar yaad aai Library ka pyaar yaad aai खुबसूरत जवा दिल नशी लरकिया चाहती थी मुझे सब हसी लरकिया खुस्तल वाली खेड़की के पिछे करना इंतजार याad aai वो आदा वो हसी वो आदा वो हसी वो हया वो नशे आरारारारारा मैं दीवाना है आवारा सबका दी चुरा के मैं चला आखों में चराग जिन में लाए मंजिलों की रोशनी दिखाए धीरे धीरे उम्मीदे जगाए सबको सबका रस सब बुलाए कुछ सुबिन दास है कुछ फरेशान है वक्त की बात से सारे अंजान है दुनिया में नाम कमाए जाने कौन स्टार बन जाए अब शुरू हो गया अब शुरू हो गया जिंदगी का सफर आर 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 आरा मैं दीबारा मैं आरा सबका दिल चुरा कि मैं चला यह लो मा यह लो मा यह लो मा अब ग्राजुएट वोव खुश रहो माम यह जाने की ताया नहीं मामा तुमी सोचो वारनासी नहीं वेश्णूदेवी बिलकुल नहीं वैसे हमारा ऐसा कोई रिश्यदार भी नहीं जो हमें अपनी घर बोलाए यह तो मा से ही पूछना मैं मा से ही पूछ रहा हूँ पूल मा आप लोग कहा जा रहे हैं आप लोग नहीं हम सब लोग हम सब तुम्हारे दादाजी की यहां दादाजी की घर हाँ बेटा इतने सालों बाद उनके यहां से चिट्थी आई है हम सब को गाउं बुलाया है ओके लेकिन कब अज शाम की चैन से रीली वहा भाया भाया वहाँ वहाँ अलो हम मुम्भाई से आए है आए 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 सामान अंतर है सामान तो आता ही रहेगा आप लोग पहले अंदर तो चलिए आए आए सामा आए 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 मालकिन मालकिन उठिये तो देखे तो कोना है मुम्भाई वाले आए है आए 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 कौन सी ग्लास में हो एट में जीती रहो और तुम अबे जी मैंने लेल बी किया है याने के इंजिनियरिंग नहीं वकील मुझे तो पहले ही पता था देखो ना ऐसे हीरे जैसे बच्चों का सुख देखा मेरी इंदर के भाग में नहीं लिखा था अरे यह क्या है मालकिन खुद तो जित करके इन लोगों को यहां बुलाया और खुश होने के वज़ाए खुदीर हो रही है डाक्टर ने क्या काया है खूप खुश रहो कहा यह नहीं इनको इनका कमरा दिखा आए जलिए नमस्ते लि वैसे तो यह सारा घर ही तुमारा है खुश रहो काश के इंदर के रहते मिलती तो तुझे कुछ और यह आशिर्वाद दे पाती मैं लेकिन जैसे बगवान की बरसे थक गए होंगे ना सफर में जी अरे कितना लंबा सफर है कोई बात ने बाराम कीजिए सुबह उटते में आपको बढ़ी आसा नाश्टा खिलाओंगा और आइसा नाश्टा खिलाओंगा कि अर्ट प्यू्टочки खिलाओंगो एल्टित सफर है किएोस्म requests बढ़ी कि दो एता oraz कि दोप्र में एतारित Tan कर दो कर दो दो को कि अ अ आदो कर दो रूद कर दो कि अ बादा है आपके दादाजी अभी नीन से जागे है न इसलिए वो थोड़े से सुबह तक सब ठीक हो जाएगा आप लोग अबाराम कीजिए अब हम यहां नहीं रहेंगे मा सुबह होते ही लोट जाएगे अभे मा घर बुला के बेज़त करने का क्या मतलब इन्होंने हमें प्यार की वज़े से नहीं बुलाया अपनी बीमार पत्नी का दिल रखने के लिए बुला भेजाया उनकी बीमार पत्नी तुम्हारी दादी है औ अभे, जब तक तुम्हारे पिता जिन्दा रहे, वो हमेशा इसी कोशिश में रहे, कि किसी भी तरह तुम्हारे दादाजी का गुस्सा शान्त करें, तुम्हें उनके करीब ले आए, लेकिन, बिटा, अब ये जिम्मेतारी तुम्हारी है, तुम अब किसी भी तरह अपने डै क्योंकि बड़ों की नाराज की जो है न वो सिर्फ सता पर होती है बीतर की गहराई में तो बहुत सारा प्यार होता है हाँ भीया दादी मान ने जब मेरा हाथ चुआ था तो मेरे रोंग्टे खड़े हो गये थे और तुम्हारी आखे भी तो भर आई थी ना चल चल मुझे ऐस क्या मशीन है ना साबू ना बुरूस ना ब्लेड ना पानी आपके पोते जी जब बंबाई वापच जाएंगे ना तब उनको बोल देना ये मशीन मुझे दे जाए उस मशीन से मैं आपकी दाड़ी वी वी क्या कर रहा है तो काम के तरफ द्यान दे माफ करना माफ करना कौन ही सुभी सुभी हावास कर रहा है आई मर गया मर गया बच गया टेबल की घड़ी थी दीवार की घड़ी नहीं थी लगता है पास दे ना ही नहीं है जो इतना टाइम लगा रही है गुड मोरिंग बच्चा पार्टी लाइन में लाइन में लाइन में क्यों क्यों ओ यह और बात्रूम नहीं है है ना घर के बीतर में ओके सी आप वहां लेडीज ही नाती है लेकिन तुम तो बच्चे लोग हो तुम बाहर भी ना सकते हो है ना कोई लेडीज ने देख लिया तो यह बच्चे तो बहुत देज हैं लाइफ ना हो तो ऐसी जब तक अंदर वाला बहार आता है क्यों ना हमें खेल खेले येस रेल गाड़ी चुक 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 बीच वाले क्या क्या हूं स्टेशन आ गया खेल खत्म फॉल्फॉल मैं था तुम सब जीत क ہے मैं हार गया वो क्या है उधर बात्रूम में तो पहले क्यों नहीं बताया उसमें कुंदी नहीं है लो नो प्राब्म मैं गाना गाखर काम से ला लूंगा लाला जा पापा थेर गंटे जे क्या करी थी बातरूम में थेर गंटे थोड़ी ना थी बातरूम में फॉल फॉल तो बारा मैं तुझे बताता हूँ यह ब्रेथलिस के स्टाइल में सास ली बिना कौन गा रहा है वही दी-दी मुंबई वाला ओ पा-पा-पा ठोकर में है यह आपके मुझे छेड़ जाए सुन्दरी तुम उसमें तुम क्यों चीक रहा है चीक तो बुदर से आएगी सुन्दरी सुन्दुली देखा अस मुंबई वाली का मुखड़ा मुखड़े के अलावा और सब कुछ देखा उसके चेहरे पे तो साबुन लगा हुआ था आरा है वो मुंबई वाला क्या करूं हाए कुछ कुछ होता है हुआ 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 हु हाई बड़ी बुआ दाल पीसरी है बड़ी नहीं मैं चोटी बुआ हूँ स्थारी पहली बार में लहना इसलिए कन्फ्यूज जो अरे अरे तुम क्यों अपना हाथ खराब कर रहे हो अरे इसमें हाथ खराब करने की क्या बात है अपना ही घर है वैसे भी मुझे यह सब करना बहुत पसंद है आपको बता है दरसल मेरा आइडिया होटेल खोलने का था यह वकील तो मैं यूही धोके से बन गया चोटी बुआ एक बार बताइए घर में मिक्सर ग्रांडर होते हुए भी आप सिल्बटे पर दाल क्यों पीसरे वो इसलिए क्योंकि तुम्हारे दादा जी सिर्फ इस पर पिसी हुई दाल के ही वड़े पसंद करते हैं ओ अउच ऑँच दब गे क्या उंगली इस ओके कुछ नहीं हुआ छोटी बहुत मुझे इतनी सी चोट लगी और आप इतना घबरा गई जब दिल में इतना प्यार है तो कल रात आपनी मुझे बात क्यों नहीं की कोई भी तुमसे बात नहीं कर रहा था इसलिए मैं भी चुपचाप रह गई अभी लाई अरे आप क्यों तक्रीफ कर रही है मैं ले कर जाता हूं इतनी अच्छी खुश्पू उसने वड़ों की तो नहीं हो सकती इसमें जरूर आपकी उंग्यों की खुश्पू भी शामल है अब है कि यहां रखों हुम वह जी के तो बड़े संदर्वाल है बड़ी बुआ क्या फुपा जी बहुत पुराने ख्यालों के हैं नहीं तो क्य नहीं यह जो एक चोटी बना रखी आपने आपके फेस कट के हिसाब से तो दो चोटी आपको बहुत सूट करें हां बड़ी अच्छी लगोंगी ना इस उमर में दो चोटिया बना के अजी उमर का चोटियों से क्या मतलब इतने खुबसूरत बाल जो हैं आपके ज़र घूम लेकिन कभी-कभी शैंपू के अलावा शिका का इसे भी धोया कीजिएगा बिलकुल रेशम हो जाएंगे आसानी से मिलता है मैं लाकर दूंगा अब अब फुपा जी देखेंगे ना तो बस देखते ही रह जाएंगे हाँ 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 सच किन आव डांस ना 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 तैंक यू अब यही हैसाल रखना अच्छा तो यह वड़े बन रहे हैं तुम्हारे हाई राम अभई ने चोटिया बनाने में सब भूला दिया हाँ बहुत नन्नी मुन्नी हो ना दो चोटिया लटका के घुमने के लिए ऐसा भी अभई नहीं का था हाँ यह कोई उम्र है द नो और इसे वं भाद बच्छे वहां भूखे बैठ JAMES Have the सच मBYता बढ़ी ओम्रवालों को कम उम्र वालों की उम्र।्यों के तेयखकर जलन होती है यह शकी कर बात को बिल्कुल आइश्य वरे राय लग रही है अब तुम्हारी बात तो में बिल्कुल नहीं आने वाली बिल्कुल नहीं आएंगी मुझे पता है आप intelligent है तभी तो मेरी आपकी जमेगी क्या हो रहा है पूजा के लिए फूल ले रहे थी पूजा कौन पूजा कौन नहीं भगवान की पूजा के लिए वो हमारे बंबे में तो फूल वाला घर पे ही फूल ले आता है हमारी मुंबई ओ कितने में करीदे तुमने मुंबई मेरा मतलब वो नहीं है देखो यह अपनी म मुंबई का रुबा भीदा नहीं दिखाना क्या इस घर में मेरा हुकुम चलता है मेरा मेरी इचासप के बिना फूल तो क्या कोई पत्ती भी नहीं तोड़ सकता क्या समझी हां और वो तुमारे भाईया कहा मून चुपाई बैटे नजरी नहीं आते पलट की तो देखो नाक के आगे ही नजर आएंगे रह गई ना अटके क्या है कि अपनी सूरत ही कुछ ऐसी है कोबर के कंडी जैसी कमान गाइस फॉलाव मी चलो चलो नोट यू ज़िए पॉलाव मी तरा रुबब तो देखो असका जैसे इसके बाप का घर हो उसके बाप का नहीं तेरे और मेरे बाप का है नजाने क्या समझती आपने आपको यह कौन है डाड़ी के किसी दोस्त की लड़की है बच्पन से यहां आती जाती रही है तो दादा जी की लाड़ी बन गई है तुम देखो मैं इसे कैसा सीधा करता हूं कोई भी उसकी तरफ नहीं जाएगा अपनी पार्टी अलग उसकी अलग यह कोई कहने की बात है दीदी हम जिएंगे तो आपके साथ मरेंगे तो आपके साथ आखिराफ कैप्टिन है हमारी गुड ओके चलो तुम सब फीलिंग करो और तुम बोलिंग क्यों बचो गिली डंडा चल रहा है क्रिके में क्रिकिट और गिली डंडा में फैर्क नहीं मालूं बिना आंपार के तो गिली डंडा ही हो सकता है और जहां तक क्रिकिट का सवाल है इंटरनाशनल गेम है उसके कुछ रूल्स है बहुत चांट का रही है तुमें क्रिकिट के कुछ Sixers भी लगाए थे बट नो सिंगल्स देखो ये वही अपनी मुंबई में जाके फैकना यहां नहीं चलेगा ठीक है नहीं पैंकता बॉल पैंको आजाद देखता हूं कितने Sixers मारती है चलो अब देखते हैं लेडीज क्रिकेट कैसे खेलती है हूं खेल डोगे खेलना क्या इसी तरा तुम्हें चोक्लेट में तुम्हें कैप्टैन बनादेंगे अब लोगों रसे सानी ओटे नियुक्त पारइस यह पोटहलेकं सब्धु चाओ- मिंहें सब्सक्राइब सिंगे एंप्राइब राइمे है क्या नाम है उसका माला कुछ जंगला जैसा सुनाई방 एक बर बोलके दिएख को जंगला मगला जंगल्स जंगलणे अरे हैं अरे कल्मु है जल्दी जल्दी हाथ चला ला एक चम्मश शक्कर उढ़ार के ये पूरा दिब्बा लेकर आती और हमाई पे हुकम चलाती अरे भाउजी थोड़ी सी चीनी ले लो भाउजी थोड़ी सी अंदर जाके ले ले अच्छा डब्बा भरके ले ले ना अमेशा की तरह अरश के मणश सोघ्रेया मंश क्या लत्ता थोड़ी दाधी हाँ यह कैसा नाम रखा है अप लोगोंने मेरा क्यों क्या हुआ यह ऐख ओर ज्माने में इतना पुराना नामको ही रखता है मंगला ऐं कैसलि तो मेराला थेखली है तेरे माता पिता मुझज से इतना प्या पर आपकी माबब को इस चार कोई नाम नहीं मिला चूप अपनी माबब के बारे मैसी बात नहीं करते차 confirm चिर्था of आरे यही तो होवे है फिल्लम में और बहुजी आप जो कहती है ना कि इस लड़की से घर में रॉनक है अरे इसे तो घर से विदा करने का जी इने करेगा आपका सोबे को हूँ अपने पोते से ही फेरे फिरवालो घर की घर में बनी रहेगी चोड़े गोबर के कंडी जैसी तो शकल है उसकी तू ही कर ले उससे ब्या अरे फट करके कर लेती लेकिन क्या करू मेरा मरद है बड़ा जल्लात काट के फेक देगा मुझे वाव शिक्स आखिर मारा किस थे वाव वड़ा फाइन शॉट भाया अरे बॉल तो उस गर्ण में चले गई अब हम क्यासे खेलेंगे बॉल को लिख आएगा भाया मैं लाओंगा बॉल आ गई थी आपके यहाँ मैं विश्णु प्रताप जी का पोता हूं मुंबई से याया हूं यारी तुम इंद्र के बेटी हो जी आप आप आम सॉरी बिना पूछे अंदर चलाया शाय आप लोगों को अच्छा नहीं लगा मैं जाता हूं अच्छा चौड़िया ताओ जी रुद्र अपना दिमाग ठंदर रखो इतनी गर्म खाने की जरूत नहीं है राम नावमे को नदी पार के मंदर में उत्सो हो गया जमान तो मैं यह कह रहा था उस दिन आप सैपरिवार वहां जाकर पुजारी को वस्तरादी भेंट करके आप वापिस आ जाए और आने के बाद आपना सश्टी पूर्ति मना लीजी उसके बाद फिर पंच्वी का दिन तो बहुत शुब निकलता है उस दिन आप इनके विवा की रसम पूरी कर लें मतलब बारा दिन के बाद जी क्यों बैटे तुम्हें कोई दिक्कत है बारा दिन के बाद नहीं दिक्कत तो कोई नहीं है बीच में जरूरी काम के लिए शायद शेहर जाना पड़ेगा इसलिए खर कोई बाद नहीं पंडी जी आप पतिका तो लिखे अच्छा जजमान मैं शुब घड़े देखकर लिख देता हूं ठीक है पंडी जी को 101 रुपया दक्षिना दे देना जी बाओ जी ओ मेरे पास तो सिर्फ 500 कि नोट है मेरे पास भी छुट्टे नहीं मेरे पास है ये ल नानी मा की शादी है नानी मा आपकी शादी की तारिक पक्की हो चुकी है नानी मा आपकी शादी अब हो रही है मेरी मा की शादी तो कब की हो गई मा की शादी तो मेरे पैदा होने से पहले ही हो चुकी है यह दादा जी की शष्टिपूर्ती की शादी है उनकी साथवी है ना साथवी तो बाकी के 69 नानिया का है यह क्या हो रहा है मिस्टर आजकर जिसे देखो डॉक्टर बना फिरता है चुपकर मैं नहीं का तैसे महलम लगाने के लिए बहुत दर्ता मेरे पाओ में तेंक्यू दादी मा दवालो ददिया उम्र की वज़े से है यह दर्द अच्छा उम्र तो इस दूसरे पैर की भी उतनी नहीं है यह डॉक्टर मंगला जंगला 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 नयं ञाओं को यह रहता हैं किस किस बेचारी को मां बंगला को और किसको कोई बेचारी बेचारी ने वो बहुत चालू है दीपा अगर तु कहती है तो अभी जाके रहने वे रहने दे कोई जरूरत नहीं है काम ले पड़ जाएगा अभे ठampa пожाएगा अगरेर हमे को ऑशय को यहीं है क्रarilyn सब्सक्राइबाे काम आफवराश बाहिवा जरूरत नहीं है चाहीं है यहीं हीं है तु काम अभी जरूरत वेले को को यह है तु किस भीख है prevention conversion तर ला दोननननнуться तर र दोनननना चरंदया था तराम सब्रें बाड़ नगाथ को चला पुछे फार ये लाटी छुर गई थी माफी मागना था अपसे फिर भी आप उसे मारे जा रहे थे क्या होगे आपको छाड़ा मुझे इंद्र प्रताप का बेटा गाउं आया हुआ है मैं तो उसी दिन मार डालता लेकिन ताउची ने मेरा हाथ पकड़ लिया अब भले ही मुझे छुपकर वार करना पड़े जब त बैल गाडी में बैटकर पिक्चर देखने जा रहे हो एक है काउं में आए हो तो बैल गाडी में भी बैटना चाहिए यह राइट वैसे यह ट्रैक्टर मीं गाउं की सवारी है ना हाँ अच्छा बारा का शो देखने जा रहे हो या तीन का लेकिन इस पीट से तो छे बजे वाले शो में भी नहीं पहुंचोंगे जिनको बारका शो देखना है वो मेरे साथ आजा अब एक की सवारी और है मैं बेशर मुक्सर नहीं जाती लेकिन मैं जाता हूँ क्या दीदी क्यों देरी लगा रही हो पिच्चर छूट जाएगी जल्दी आओ ना अब ग्रैक्टर में बटने कि इतना भाव खा रही थी अब क्या हो ओए यह गलत फह्मी में बैंदे ना मैं ट्रैक्टर पे इसले बैठी हूं क्योंकि ये मेरे दादाजी का है ठीक है मैंने कब कहा तुम्हारे पती का है मेरा पती ट्रैक्टर नहीं चलाता तो क्या लॉली चलाता है अरे चुक एसा महत बोलो इसलोग ड्राविंग सीट पर मैं बैठाओं ऐसा लगेगा जैसे मेहन का तुम और मेरे पती अगर ऐसा होता तो मैं तुम्हारी चाय में जहर डाल के तुम्हें मार डेती और अगर तुम मेरी बीवी होती तो वो चाय में खुशी से पी लेता बच्चो फोल्डाउन मैं स्पीड बढ़ा रहा हूं जैसे यह ट्राक्टर दादाजी का है वैसे ही मैं भी उनी का हूं तुम मुझे पकड़ सती हो कोई कुछ नहीं सोचेगा पकड़ लो मुझे कोई दूसरा ढून लो ओके ए छोड़ना चुप ये नखली है ना अब बढ़ा टीटो फीज़ा अब बढ़ा टीटो फीज़ा अब बढ़ा टीटो फीज़ा इंजन बन कर दो भाया जंगली आती है बिगड़ गए तो रॉंद के रख देंगे तेजा कहाँ है कौन तेजा तेरा पाफ एई दका क्यों दे रहे हो ये मेरा है तो फिर में हाथ का रहूं उस तरह दूसरा है ना ये हाथ उस तरव रखो तो मेरे गंदे पर रखो को है कॉसरा है कि में देक है आज मे से सब्सक्राइब के रहे को च्रेश्ट सीधी तरह बैटने तो तेरी टंग तोड़के हाथ में देदुआ हम फिर से किया तो मुझे बताना तुम यहां बैठो ना कार्थिक मेरी सीट पर आजाओ जी बहिया है है हिरो बगीचे पर गूम रहा है क्या यह लाल टोपी जल्दी नीचे बैठ क्या नाम है आपका शकीला शकीला कितना अच्छा नाम है इस लड़की का नाम पता है मंगला जंगला उससे मेरा नाम नहीं पूछा अरे तो क्या हुआ कहा की रहने वाली हो मुंबई की मुंबई अरे मैं भी मुंबई का रहने वाला हूं यह बेचारी गाउं की है बहरिया खेडा की उसने यह नहीं पूछा तो क्या हुआ अब किसी गाउं से निकल कर शहर में अंग्रेजी भी बोलने लगी है वैसे मुंब में कहा रहती हो कमाठीपुरा रेड लाइचेरिया कब आओगे मुझसे मिलने कमाठीपुरा अब जो कितना भी फाँआी नहीं नहीं था लेकिन तुमने जवाब नहीं टिया में जाओगे मिलने? मैं आईस क्री में चॉक्लेट खाऊहा? dilania चॉक्लेट नहीं मिलती मुफ बint करो और आईस क्रीम खाऊ क्या दीदी मुपन करूँगा तो खड़ूंगा कैसे मैं दूगा चॉकलेट तुम्हें ये कंगी दो मुझे ये लो भाईया चूम अंतर काली तेरा वचन ना जाए खाली अबरकड़र ओम शैम बैम वैम शकलकपलक डख फाइव स्टार वाँ अबै भाया ये कैसे मैजिक मैजिक चॉकलेट तो तुम जेब में लिए गूमते हो रिश्वत देने के लिए तो क्या यकीन नहीं होता तुम्हें डाउट है ओके अपनी कोई चीज दो मुझे ये ब्रेस्लिट दो मुझे क्यों क्योंकि मैं इसे लड्डू बना कर दिखाऊंगा लड्डू जी हाँ ठीक है ये लो चूमंतर काली तेरा वचन ना जाए खाली अबरादोम शकलाखबलाख तुम सब के लिए फ्रेश फ्रेश भूंति दो मुझे भी दो तुम भी लो तुम भी खाओ तुम भी खाओ तुम भी खाओ वाव भया ये देश्में भी एक बलंडू जैसा है और खाएंगे बैया अंगुटी देना दीदी शट अप ये चला की मैं खूब समस्ती हूँ चलो मेरा ब्रेसलिट वापस करो ब्रेसलिट हम वह तो लट्डू बन गया और सबने खावी लिया ब्रेसलिट बिकम्स लट्डू लट्डू बिकम्स ब्रेसलिट इस अल वन इसेम भाई अजी आपके लट्डू अरे मैंने तु तुम्हें चार नाने को कहा था तु तीन ही लाया मुझे तो पहले ही पता था है घर आ गया क्या हुआ क्या हुआ यहां सर रख के सोने का क्या मतलब मतलब ही हुआ कि जब इंसान थकावा हुआ तो खात के बुरे पर भी सर रख कर सो सकता है ओ गुदनाइट गुदनाइट मुदनाइट गुदनाइट गुदनाइट अब है अब है अब है थी कि जादू दिखाने के बाहने से तुमने उससे ले लिया हाँ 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 वो ऐसी यह नो तुम मंगला को चाने लगी हो ना अरे मा भी देखो अभे तुम्हारे दादा जी पहले हमसे बेटा बहुत नाराज है मा अब अगर उनको इस बात का पता चल गया ना तो बिटा अच्छा नहीं होगा लेकिन सुना है वो अपने करीब के रिष्टेदारों में ही मंगला के लिए लड़का देख रहे हैं हम मा हम हमसे करीबी रिष्टेदारों का और कौन हो सकता है करल प्रॉस हलो हाए मिठाई अरे पहले बताना था था हैपी बर्टे बर्दे नहीं है मुझे मेरा ब्रेस्ट वापस त्रहए ब्रेसलिट कैसा ब्रेसलिट जो कल तुमने जादू की बाहने ले ले लिया था वो ब्रेसलिट मैडम वो कोई भाना नहीं था तुम्हारे सामने ही तो मैंने ब्रेसलिट का लड्डू बनाय था तुम्हे खाया भी था मीठा था ना हाँ मीठा था अब में तुम्हें लड्डू दे रही हूँ मुझे मेरा ब्रेसलिट वापस कर दो इस लड्डू से ब्रेसलिट नहीं बन सक मस्री भरी मुझे इस से बचाओ गुद मॉर्निंग यह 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 इपन्षट प्लीज फटा फड़ इसरी करते है इतना बल्चाने की जोरत नहीं संद्री वो फिर उदर गया है कितार उसी पिना कुंडी वाले बात्रों में तूम भी जाओ ना पैन तो देती जाओ आज फ्रीशो तिखाती हूँ तुम भी क्या याद करोगे सपनों में रोज आए आजिंदगी में आना सनावी सुनो तुम फटटी है आज मैं तेल लेने के लिए आई हूँ है पतलोन फटी है आरे पतलोन फटी है पतलोन फटी है क्या कह रहीती है पागल होगा है सब आरे पतलोन फटी है पतलोन फटी है पतलोन फटी है पटी हुई है थेख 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 झीय वहू जो शो आई। अब बंर, एह। हो... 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 हो市न शो जब वह। हो... ग्यां जात कैरी वожд adalah हुो परानन als बंस having येस अज़ पश्चात हनुमान जी भगवान शीराम जी की अंगुठी लेकर माता सीता की समुख पॉंच कर कहते हैं मंगला प्लिष तुमने दवाही ले ल्यों हे आसे कैम बाइ से पहले ल्याने के बाद झाया अरे अरे बाबा खाने कबाद ले ल्यों हे अरे बाबा कैने के बाद ली लै ली गूद गवाइफ बर्म जी लेली खाने से पहले या खाने के बाद क्या हुआ उसने भी बिलकुल ऐसे ही पूछा उसने? किसने? वह वहाँ वहाँ यह क्या है मंगला तुमने या भाई की जीन्स के जला दी? ददू पहले उसी नहीं मुझे जताय था क्या हुआ हग बनता है उसका वह इस घर का असलब होता है यबकि तुम सिर्फ मेरी एक मूह बोली पहती हो तुम नहीं जानती कितने बड़े-बड़े खर के रिष्टेया आ रहे उसके लिए हां? यूँ कुछ तुम कहो कुछ हम कहे सुक दुख सदा मिलके सहे कुछ तुम कहो कुछ हम कहे सुक दुख सदा मिलके सहे इक दुझे को इतना प्यार दे ये सासे ये जीवन वार देना कभी कुछ तुम कहो कुछ हम कहे सुक दुख सदा मिलके सहे मिलन की रात हो मिलन की बात हो मिलन की रात हो मिलन की बात हो लबों पे हो हसी हाथ में हाथ हो हमें जीना है सब के वासते हम खड़े न सचके रासते न कभी हो जुदा उम्र बर सात में हम रहे कुछ तुम कहो कुछ हम कहे सुक दुख सदा मिलके सहे तुम कहेड़े बार शुम कभी युदा कुछ दुम कुछ थासते हुआ कुछ झाल झाल जो अपने खाब थे वो पूरे हो गई खुशी के रंग में आज हम थो गए जो अपने खाब थे वो पूरे हो गई खुशी के रंग में आज हम थो गए कोई आखों से दिल में आ गया खुश्बूओं से मन में है का गया ना कभी हो जुदा उम्र बर सात में हम रहें कुछ तुम कहो कुछ हम कहें सुक दुक सदा मिल के सहें क्ले के सदा मिल वहा क्ले का क्ले के स्दा हाउ स्वीट देया स्वीट क्या फोटो आया है फोटो मुझे भी दिखाऊ ना शू यू नहीं खबरदार कि इसको दिखाए तुम्हें तेखो मुझे फोटो वह आपस दे दो अभे प्लीज ये ठीक नहीं होगा अभे अरे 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 कहा जारे तु आपर अभे प्लीज अभे कहा जारे तु अरे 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 वह ये देखो बाबुजी की फोटो कितनी अच्छी आई है और ये तुम्हारी भी वडा खाते हुए हां और मेरे पास तुम्हारी तस्वीर भी है आटा खाते हुए मैं आटा नहीं खा रही थी नमक चकरी थी फुराणावाल है ये देखो दादी मा की फोटो कितनी सुंदर लग रही है तुम तो बहुत अच्छे फोटोग्राफर निकले सच हाँ हाँ बिलकुल सच के रहे हैं सच में लाइए अब मुझे दे दीजिए क्यों अब है ये फोटोग्राफ हमें देने के लिए नेकाली है नहीं इन्हें मैं अपने साथ ले जाओंगा दीपार मैंने कभी मैसूस नहीं किया है परिवार होने का हिस्सा क्या होता है दादा और दादी का प्यार बुवा का प्यार भरा मजाक और दादी मा के हातों से खेलाया हुआ ने वाला यह पिछला हाथा एक एक सपने के जैसे रहा है जिसे मैं कभी बुलाना नहीं चाहता हुआ शश्ची पूर्ती होते ही हम सब चले जाएंगे और मुझे पता है आप हमें फिर कभी नहीं बुलाएंगे इसलिए मैं आप सब को अपने साथ ले जाना चाहता हूँ जब मैं तो सबसे पहले मैं दादा और दादी की तस्वीर के समने जाऊँगा और हाथ चोड़कर आशरवाद मांगूँगा और वो मुझे आशरवाद दे देंगे जब मेरी बेहन की शादी तैह होगी तो मैं अब सब को काड़ भेजूँगा लेकिन आप में से कोई भी नहीं आएगा ना दादी मां ना दादाजी ना अंटी ना अंकल कोई भी नहीं दुख तो होगा मुझे पर मुझे पूरा विश्वास है आप सब उसे तस्वीर से ही आशरवादे देंगे अरे आप सब इतने सीरिज क्यों हो गए मैं आपको एक सूपर फोड़ोग्राफ देखाता हूँ बेटी ये इंदर की चेन है इसे तुम पहन लो नहीं दादी मां दादाजी को शायद अच्छा ने लगे मगर हां किसी दिन अगर वो खुद अपनी खुशी से मुझे पहनाएंगे मैं इसे जरूर पेनूँगा आप्रेक रिवर्स मुझे भी उठाओ ना नहीं मुझे पहले कल कल प्रामिस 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 हाए बहुत अच्छी लग रहे घ्रेस में थाईंक यू वैसे तो ये जुझ पर जचेहीं साइकल्भ ऑछ चलाना आथा है यह से मैं साइक mismi मैं सॉमकीम हूँ और मैं हमेशा पूरस आती हूँ मेरी भाया भी रान्डिंग रेस में मार थैब। हमारी तो नमभर वान है मेरταने भाया अब है अबूस दो जो भी मंदिर वाले तालाब से कमल का फूल तोड़के लाएगा वही नंबर वन कह लाएगा मन्जूर है मन्जूर है अरे मुझसे कोई पूछेगा मैं लडगयों के साथ कॉमपरेशन नहीं करता क्यों घबर आगे जो बहाने बना रहे हूं हम इजद को सवाल है भाया ओके अल दर बेस्ट दीदी थैंक यू बद लब अरे दीदी तो निकल गई डॉंट फारी यहीं लॉटकर आजएगी भाया जल्दी उठो वजना हम बैठ हार जाएंगे भाया उठो ओके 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 शायद आने के डर से वही रहे गया हलो जंगला मंगला हां रुक्यों गई जाओ ऑइदो वे थैंक्स वो किस लिए क्योंकि दादिमा ने कहीं तरह की सबजियां असलीगी में बना कर मेरा वेट बढ़ा दिया अब तुम्हारे इस चैलेंज से कम से कम दो किलो वेट घड जा अब पते चला मेरा वेट अरे बेचारी का हेंडल टेड़ा हो गया चोट मुझे लगी है प्लीस या यह नहीं हेट मी साइकल तो उठानी होगी ना उठो साइकल चला पाओगी ठीक है तुम सामने बेठों मैं चलाता हूं हुआ है हुआ हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है मुझे तो पहले ही पता था हुआ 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 है इकनी जल्दी साइकल पर बिठा लिया लगता है जल्दी ही शादी की बिठाई खिलाओगी हुआ है तो जान अपना काम कर बख्वास करती है बिना वोजे अरे रहने दो रहने दो जो पहले बहुत जगरते हैं न बार में वही प्यार में पड़ते हैं ये मैंने ही सारी दुनिया कहती है हुआ अबुल ही दिधी के हाथों में फूल है यानिकी दिधी जीत गए नेवह मेरी भाई मंगला से कभी हार ने सकते बोलो ना क्या हुआ मैं हार गए मैं मंगला से हार गे हाय यह जूठी हार जीत समझे बावु आपकी असली हार जीत तब तक नहीं होगी जब तक दादाजी का आशिर्वाद नहीं मिल जाता छोब तक पका आशिर्वाद नहीं मिल जाताजन मिल जाता हार जाता जाता है। मैंने आश्की कर ली हुआ सलाम दिल का मैंने आश्की कर ली उम्र भर के लिए तुमसे दोस्ती कर ली मैंने आश्की कर ली हुआ सलाम दिल का मैंने आशिके कर ली हुआ सलाम दिल का मैंने आशिके कर ली उम्र भर के लिए तुम से दोस्ती कर ली उम्र भर के लिए तुम से दोस्ती कर ली हुआ सलाम दिल का दिल का अजब वसी ये चाहत है ये पहीं पहली महाबबत है, पूछो न कैसा हाल है अंधिरों में हूँ जानों में, मैं कोई हूँ ख्यालों में, ये तो घजब पाक्त साल है प्यार के दिये जला के, मैंने रोशनी कर ली हुआ सलाम दिल का, मैंने आशकी कर ली हुआ सलाम दिल का, मैंने आशकी कर ली कहीं भी चल जाओं मैं, तुझे ही बस पाओं मैं पहरा है तेरा हर जगा नजर में बसी है तू, नजारों में छुपी है तू, चेहरा है तेरा हर जगा जान जाएगी अगर तूने बेरुखी कर ली हुआ सलाम दिल का, मैंने आशकी कर ली हुआ सलाम दिल का, मैंने आशकी कर ली उम्र भर के लिए तुमसे दोस्ती कर ली है, आए डॉक्तर साइब है ठीव शहा कर दोस्ती करें पर मलम इस पर लगा रही हो तर लग रहा है दुखी गाना मैं लगा देता हूँ बिल्कुल नहीं दुखेगा प्रॉमिस कोई बदमाशी नहीं करूँगा शराफत से लगाऊँगा प्रॉमिस ओके बदमाशी करूँगा लाओ ओके दुख तो नहीं रहा है अच्छा तुमने जीत कर भी हार के मान ली सच सच बता दू एक तम सच एक तो यूही तुम्हारा गुटना चिल गया था उपर से मैं सची बात पता देता तो जखम पे नमक छड़कता हो जाता ना यूह अच्छी बात है अगर तुमारी मुसी को बूलना कर भाया कि तुम मुझसे प्यार करते हो तो मेरा नाम भी मंगला नहीं आपकी बात हैँ आज सब लोग यहां कि लिए शाथ साथ निकले हैं जी हम आपकी राय ले नहां ते विश्णुकताब जी कैसी राय हैं जी हम सब लोग इस बार भी बांद के नीचे मेला लगाने वाले थे माता के मंदिर के आगे पर इंजीनियर साहब की बात सुनकर हम सब लोग डर गए कि बांद के हालत खसता है कहीं एन वक्त पर टूटार गया तो अरे शुप शुप बूलिये रस्तोगी जी कैसे बात कर रहे हैं आप माना के बांद की मरमद जल से जल्द होनी चाहिए लेकिन ऐसा भी क्या है सब का माता पर भरोसा है ना जी पेशक मेला लगवाईए मां सब को समभल लेगी आए बीवी जी आए बाबुजी दास रुपे में चार बार किसमें तर्वाइए रिंग पेकिये नेल पॉलिष जीद के लिए मए वह अखोश हो जाएगी यह लिए नेल पॉलिष प्लीज भीज बिला अग्ज़ बोलो ना आपने जादुगर को फिशिक करके बना देगा च यह बिलकुल हर चीज पाना इतना आसा नहीं होता यह यह इदा लो गल्ला यह दे दूगा तो मैं क्या कौपा नहीं को आप लोग आपस में रिंग बदल लो कि एक्सक्यूज मी मिस्टर इस रिंग की बात कर रहा है यह सरा सर जात्ती है विरेंदर परताप जी जास्ती वास्ती समझे सरकारी नौकर और तंकाल और चुब बैठो मैं के मामनेवाज सरकार को चिट्थी लेकर हुशारी दिखाने के ज़रा दिये लेकिन रुद्र बाबू देर सवेर बाद में छेद तो करना ही पड़ागा बाद में छेद नहीं किया जाएगा इसी बात के लिए तो कोड से स्टे ओडर लेकर रहा है दिखा वकील इनको वो क्या है संजे स्टे ओडर हमसा मिलके दो दो हाथ लगाएंगे दो में बान में छेद हो जाएगा इन लोगों से बात करना ही बेका है विश्णो परताप जी एह यू मनमानी करने के लिए नहीं होता कानून तो क्या इन्सानों को पाने के साथ बहा के मार देने के लिए होता है कानून? कर्साथ, करे रेंफिछा ए गानुन, करता धना मैं को कर चानून! आ creeping को समक्षूम को आपरा टे कर्दाश कोया, जह ए्टा कर मैं सकार बाहता है हॉरth उलही जहां? उल Mine जहां बलुबाद, क्को पत सुल्च ते, जहां जुडुत है। we will send it to be vacated in the open court of law under the Rit of Manuments now do you know what the Rit of Manuments is mister... Sher Prasad yes it is asking the government to do what it ought to do and not what it ought not to do right are you gonna explain this to your clients or do you need a warrant of arrest to refrain you from doing your frivolous activities you how do you know how do you know I am Elil veut graduate um hn you're a doctor yeah come on you're silent are you silent the truth is okay just by telling the fear of public를 का डर बताकर हमारा स्टे आउडर कैंसल करवा सकता है बलकि हम लोगों को जैल भी बिजवा सकता है वैसे लड़का कानुन जानता है कौन हो बाबु नाम क्या है तुम्हारा अभेंदर विष्णु प्रताप सिंग यानि कि आप विष्णु जी के पोते हो जी अरे शेर ही के घर में शेर पैदा होते हैं दादा का नाम पोता ही रोशन करेगा अरे बोलो अभेंदर विष्णु प्रताप सिंग की जिन्दावाद अभेंदर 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 अ किसी दिन अगर दादा जी खुद अपनी खुशी से मुझे पहनाएंगे मैं इसे जरूर पहनूँगा पेटे मैं आज ही अपने हाथों से ये चेन तुमें पहनाऊँगा अबए बाबु आज दादा जी बहुत खुश हुए हैं ये मौका छोड़ना नहीं मंगला का हाथ मांगलो उनसे वरना अगर बुड़ा बुड़ी की शादी रचाने आया था ना फिर गाओं के मामले में क्यों दखल दे रहा है ये मामला आप कोट में है वहीं इसका फैसला होगा अबे ओए इस गाओं का कोट भी मैं हूँ कानून भ meattкие क्या वरन तूवण में छेयत रुखाएगा अगर नहीं गया तो बांध झायता है जाने कितने लोगा मैं भी पाने में और तो द भाह्या चाहिमें जबबादा पानी में नहीं खून में बह के मरें गे याद रखना ऐसे कितने लोगों को मार दोए तुमा अ सबसे पहले तो मैं तेरे खांदान को तबाह करूँगा उसके बाद तेरे आखों के सामने तेरे दादा को काट कर मंदिर में बली चाड़ाँगा ग्रीब घिरा गाह सेटे दस मेंजर अभा हुआगा है देरे खांदा तेरे खांदा उसे डते में काड़ाँगा से छो ही यहीत घुक फो थिर सौ घुक 5 करूढ़ा जिर तेरे लождения है झा यह घो systematic झाल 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 का डिर्टा मैं यहां किस लिए आए हो एक बार तुम्हारे बाप नहीं हां लगा हीड जिसान एंड मुषिमें गाए में हमारे दोना सुखी परिवार जुलस रहे हैं और आज तुम यहां आए हो उसी आग में घी डालने के लिए कि जिस परिवार का प्यार वापस हासित करने के में कोशिच कर रहा हूं उसी पर तुम पानी फेर रहे हो पर तुमारे बाप ने तो हम लोगों सिर्फ दो टुकडे में भाटा लेकिन लगता है तुम तो पूरे गाव के दो टुकडे करोगी जाओ तुम जलो जाओ यहां से यहां तुमारी कोई जरूरत नहीं है इस गाव से जलो जाओ पता था मुझे तुम यहीं पर मिलोगे बहुत दुखे हो ना दादाजी नो तुम पर हाथ उठा दिया तुमारा यह गुस्सा बिलकुल वाजिब है लेकिन दादाजी का थपड मारना भी तो वाजिब था तुम जानते हो यह रुद्र प्रताप कौन है नहीं तो फिर यह भी नहीं जानते होंगे के अपने सामने वाले कोठी में कौन लोग रहते हैं वो तुम्हारे दादाजी के सगी छूटी बहन का घर है भै क्योंकि दादाजी अपनी इकलोती बहन को हमेशा अपनी आखों के आगे देखना चाहते थे इसलिए उन्होंने अपने दोस्त वीरेंदर प्रताप से अपनी बहन का ब्या कर दिया इसके बाद ये दोनों परिवार बस नाम के लिए ये दू रहे गे थे वरना दादाजी हर शुबकार ये बहन के हाथों करवाते जो जेवर कपड़ा अपने पत पिढ़ी दर पिढ़ी ऐसे ही चलता रहे जब यहां विरेंदर प्रताप के भाई नरेंदर प्रताप की बेटी अमृता बढ़ी हुई तो उनका ब्या तुम्हारे पिता इंदर प्रताप से करना चाहा वैसे भी उस बेचारी को बच्पन से यही समझाया गया था कि इंदर तुम चुप क्यों हो कुछ बोलो भी पेटे विरेंद्र प्रता आज तुम इसके मुझे हां करवा ही लो देखो इंद्र की बेटी अम्रेंटास तुमारा ब्या तो होने हाला है अब मेरी शांती बेटी के लिए अच्छा रिष्टा आ गया है तो अब चाहते है कि दोनों एक साथ एक ही मंटब में कर दिया जाए क्यों तुमारे कह रहा है जी मेरा तो यह फाइनल यर है तो और इस साल तुम्हें शादी के बारे में सोच भी नहीं सकता बात तो इंदर की सही है इसकी इतने सालों की मेहनत हम अपने स्वार्थ के लिए जाय नहीं कर सकते ठीक है इस साल नहीं तो अगले साल हो जाएगी शादी भाई साप फिलाल हम इंदर प्रताप और अमरता की सगाई करके शांती की सादी कर देते हैं फिर अगले साल इनितनो विष्णु में इंदरोर अमरता की चादी भी हो जाएगी ठीक है ना भाई साब ये भी ठीक है विष्णु शही है तो इंदुक भाई सगाई करने में तो तुम्हें कोई इतराज नहीं है ना यही तुम्हारे पिताने गल्ती की उसने एक साल की महुलत तो मांग ली पर असल बात नहीं बताए कि वह बंबय में तुम्हारी मां से प्यार करता था लेकिन वक्त किसी के लिए ठहरता नहीं देखते देखते साल गुजर गया अब जैसे ही तय था शादी कर दिन भी आ पहुचा अब दीदी ये काला टीका लगा लो अब आयाय कतल कर रही है यो साली जी सची पस्पी की जी पता है सब्लों मुझे क्या कह रहे है क्या शाथी को एक साल भी नहीं हुए और अधना बड़ा प्रेट है अरे दमाजी आपको बुला रहे हैं दूले के यहां जोडा लेकर जाना है जाता हूं साब इंदर बाबु एटैची लेकर स्टेशन गया है लग साहब इंदर बाबु आपके नाम यह चिठी दे कर गये हैं बाओ जी मैं अमरिता से शादी नहीं कर सकता क्यूंकि मैं मुंबई में एक लड़की से प्यार करता हूं और उसी से शादी करने जा रहा हूं हो सके तो मुझे माफ कर देना पर थबनता ज़ा हूं मैं अborसी प्रित अमरускा से प्री दे शादी टोने और एकुझ थजर भुझे धनित करूम है तो नएार कावशन उड़कि मैं नएर्णन कर एार रखूसне है एरोग्सी है रारी थे खवकिनो पतुझे से छे जवम मैं अ cevुव शेब़क以及 बutक्य करु क अगर तुम्हारी बेटी का शहर में नेनमटक का चल ला था तो तुमने अंधेरे में क्यों रखा हमें विरंद्रपदाप मुझे इस बास का कुछ पता नहीं था पता होना चाहिए था होना चाहिए था पता नहीं था कि देने से मेले खाल की तभारिक तब नहीं हो जाती है कि अट रिखेंद्रपदाप श्क करता है आप बड़े होकर रोगनी सकता है आपाई लगाई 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 अरोग घायम.. बांदेंट माज मी? यरोग जिन और रुआत घाल गव जायम लए अवडन लेंदर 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 बड़ा अनर्थ हो गया उस दिन तुम्हारे पिता की एक भूल की वजह से विरेंदर प्रताप का सारा परिवार तैस वहस हो गया सच पुछो तो दादा जिका दर्द कोई नहीं समझ सकता आमने सामने रहने के बावजूद वो अपने बेहन का हाल तक नहीं पूछ सकते हाल तो क्या नदर उठा के उसके घर की तरफ देख नहीं सकते जिसे वो अपना घर समझते थे इसलिए बेचारे हवन करते हैं ग्रवों की शांती करने के लिए पूजा पाठ करवाते हैं जितनी पार वो पूजा में बैठते हैं बगवान से यहीं मांगते हैं कि किसी भी तरह से दोनों परिवार एक हो जाए और उनको उम्मीद भी थी कि विरेंदर प्रताफ एक ना एक दिन दोस्ती का हाथ जरूर आके बढ़ाएंगे लेकिन आज जब तुमने रुद्र प्रताफ को मारा तो दादाजी से बरदाश्ट नहीं हुआ उनका हाथ तुम पर उट गया माँ अभे कल सुबह होते हैं अपने शहर लोट जाएंगे आज जो सारी गाउं के सामने तुम्हारा अपमान हुआ है उसे मैं बिल्कुल बरदाश्ट नहीं कर सकती लेकिन अभे इससे पहले जब तुमने वापस जाने के लिए कहा था तो मैंने तुम्हें रोका था आज मै मैं तुमसे कह रही हूं कल हम मुंबई जा रहे हैं उस दिन मुझे रोकने के लिए आपने कहा था बड़ों की नाराज़गी सर्फ सतय पर होती है भीतर गहराई में ठेर सारा प्यार होता है अब बिल्कुल सही थी मां कल हम वापस नहीं जाएंगे अब हैं जी बड़ी भू जी के हाथ से मार खाकर अपमान होता है किसी पोते का अगर बचपन से में आता रहता तो दादा जी से मुझे प्यार भी खूब मिलता और मार भी घूब मिलती जब वो खुश होते तो मेरे लिए घोड़ा बनते और जब नाराज तो मुझे मूर्गा बनाते जो हुआ को कि मुझे मारकर दादा जी के हाथ में दर्द होा होगा यह दादी-मा पार उन्हों ने मुझे दांट दिया कि चले जाओ निकल जाओ तो क्या मैं चला जाओंगा नहीं सच तो यह कि आज मैं बहुत खुश हूँ अज पहली बार दादा जी ने मुझे चुआ तो सही वो भी सब के सामने सारे गाओं के बीच उन्हें ने जदा दिया कि मैं उनका पोता हूं और ये मत भूलिये इंसान उसी को मारता है जिसे वो चाहता है अब मेरे पीटा अहां मेरे पीटा कमाउन जादी मा अब ढूरो मत दादी मा पाउं सुनिए नहाने का पानी रख तिया है बाल्ती में बाल्ती में क्यों दूब मरने के लिए चुलू बर पाने ही काफी था क्यों बेकार में गुस्टा होते हैं आप समझाओ अपने भतीजिये को कुछ अकल से भी काम लिया करे गलती इसकी थी लेकिन तुम्हारे भाई ने अपने पोते के मुँपर ठपड मालकर सारे गाउं के सामने मेरा सर नीचा कर दिया इस दूद में कुछ अकल की घुट्टी भी मिला दिया करो कुछ बुद्धी तो चले उसकी कह आपके लिए भाईया थरकते ना किया गरे समझादे ना उसे साड़े आठसों साड़े नौस्टों हाँ बोलो जी तौजी ने सिखा पड़ा के भेजा ना कि जा उपदेश दो से नाई जी आपके लिए दूद लाई हूँ चलो मेरे साथ सब भूलके लेकिन मैं नहीं भूला मैं नहीं भूला आख के लपटों को जिनने मेरी दीदी की जान ले ली मैं नहीं भूला अपने बाप के मौत को मैं कुछ नहीं भूला मैं उसे जिन्दा नहीं छोड़ूंगा नहीं अब बाबू ऐसा नहीं हो सकता यह नामुम किन है तो क्या मैं हाथ पे हाथ रखकर बैठा रहूं यह सोचकर कि समय के साथ साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा नहीं गोवंदादा नहीं मैं सब कुछ ठीक कर दूँगा मैं इन दोनों परिवारों को फिर से मिलाकर यहां से जाऊंगा और वो समय अब आ गया है राम करे ऐसा ही हो जाए हां राम करे वैसे तो मैं दो दिन के लिए नदी पार राम नोमी के लिए जा रहा हूं इस बीच बा कोई फिकर ना करें आप आराम से जाकर आए है जलो हरबजान आर्थी से पहले उस पार पहुंचना है माफ कीजिए मालिक इंजन में पानी चला गया है आप उसनाओ से चले जाए हैं वक्त पे तरी बोट खराब होती हमेशा ओफो इस ना से जाए हैं उसना से मतलब तो मंद अधर पहुंचने से ना चलो उसना से चलते हैं समाल के सुनन दा हात लो हाँ अधर्म कि अधर्म करने पाने कि अधर्म के अधर्म करने सब्सक्राइब च्राइब और यह वापस क्यों यह बोट किसी के बाप के थोड़ी है है चल बैट मम्मी मुझे भूख लागे कुछ खाने को दो ना हाँ बेचा अभी तेती हो मम्मी मुझे भूख लागे कौन है कौन है जहाद में उड़ते हो इतनी अकल नहीं है छिल के कहा फेगना जाहिए बेवकूफ कही के अरे अपनी आखों के इलाज करवाव चतुरवेदी यह क्या देख रहा हूं विरेंद प्रताप सिंग और विश्नु प्रताप सिंग दोने एक साथ आपको नहीं पता अरे नहीं पता जी नमस्कार विरेंद प्रताप जी नमस्कार विश्नु प्रताप जी अरे मैंने तो पहले नहीं कहा था विवाह के लिए मुहुरत बिल्कुल उचित नहीं है लेकिन मेरी किसी नहीं सुनी और नतीजा यह हुई बिध्वा आयम सवसवरी कहिए सुनन दा भावी जी से मिलकर प्रसंदता प्रताप जी को विश्नु प्रताप जी के चड़ों में गिरना ही पड़ेगा उनसे माफी मागनी ही पड़ेगी आशिवाद लेना ही पड़ेगा अब लियाना आशिरवाद चतरवेदी जी मेरे बाट तो पहुंगे कहिए क्यों रुद्र बाबू बड़ी हांका करते थे के मामा मामी से कभी संबंदनी रखूँगा अब क्या हुआ माफी मांगने के लिए हाथ जोड़ते हैं घिसते नहीं इतने बड़े हो गए लेकिन अगल नहीं आई तुम्हें जूट बताने के लिए मैं ही मिला था उस रुद्र ने मुझे तिनी जोर का थपड़ मारा कि हफते भर तक मेरे दिमाग में घंटियां टंटान आती रहेंग मिलेंगे कहो तो वो मारता है नहीं मिलेंगे कहो तो यह मारता है अरे अच्छे चक्कर में फसे पंडित रामपरान चतुरवेदी एक ही गाल पर दो-दो कम बख़त इस गाल पर नहीं मार सकता था अगली राम नामी पर अभेर में फथी पत्नी बनकर तुमारे दर्शन कने आए भगवान ऐसा कुछ करो कि दोनों परिवारे एक हो जाए दादा जी मुझे अपना पोता मान ले और मैं उनसे मंगला का हाथ मांग लो यूं तो वर्वधू ही सबका आशिर्वाद लिया करते हैं परंतु शस्टी पूर्ती कर रहे जोड़े के चरण स्पर्श करके उनका आशिर्वाद प्राप्त करना बड़े सौभागी कि बात मानी जाती है इसलिए उनका आशिर्वाद लीजिए जीती रहो बड़े जीती रहो जीती रहो अरे बच्चों तुरों यहां वहां मैं जाना भलक हो जाओगे फिर ढूलना बहुत मुश्किल हो जाएगा यह बता चिंटू आज क्या खाएगा चॉक्लिट या आइस्क्रीम आइस्क्रीम ओके चिंटू आंख बंद करके पांच तो किनो और आइस्क्रीम हाथ में आ जाएगा हाव यह जल्दी आना ओके पांच से पहले आँख नहीं खूलना ओके हाँ हाँ एक दो तीन चार पाच कहां चले गया बया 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 यह भाय एख जाव भाय हा बया यह ओसाग अ बच्छा को गया है को नीजिए रो रहा रवालक क्यों रो रहा तू इसके साथ के ना चौदा लोग खो गया है अरे सर चौदा नहीं बच्चा खो गया है क्लेश बच्चा खो गया है रवालक चौदा में से दो तीन को तो ढूंड़ने के हम कोशिश करें ना रो मती तू कोई है फैमिली है बच्चा ले जाओ अलो वह फैमिली जो आरी है ना सामनी से इस बच्चे के रिश्चेदार है पता कैसे नहीं होगा मैं इसका भाई हूँ हूँ जो आ रहे हैं वो इसकी फैमिली सब्सक्राइब देख रहा हूँ सपना तो आप देख रहे हैं अब बाद बोलने लगा है तू यह अपने हाथ में रखूँ चाहिए जी और यह बच्चा बच्चान तो आप नहीं यह तो गौरी का बेटा है मेरे भाई का नाथी है हमने कहा ना इस बच्चे को नहीं जानते हुली संकल हुली संकल यह हमारे नाना जी के सामने वाले गर में रहते हैं भाई साब गल्द बाद फैमिली एक्शन के बीच में है ना जो है बच्चे कर आयता मत बनाओ प्लीज इस बच्चे को इसकी मांस मिला दो प्लीज आजा आजा बेटे या अब भी नाना जी नानी मा का अध्डुक जाएगा आप मुझे गोधी में ले लो ना लो ना ना जी मुझे आपकी गोध में आना है बच्चो चिन्टू का है अभी तो यह खेल रहा था तुमने देखा इतनी भीड में उसे कान ढूंडेंगे अरे दादी मां जरा बहां देखो नाना जी अप अपनी दाड़ी क्यों ने काटते बहुत बड़ी हो गई है चिंटू चिंटू बेटा तुमको मना किया था ना यह तो अच्छा हुआ यह उन लों को बिल गया वर्नाच क्या हो जाता इधर आओ कहां चले गे थे तुम अभे भाईया ने कहां कि आइस्क्रीम चाहिए तो आइस्क्रीम चाहिए था तो बोल देता मुझे मैं बना देता जादू से चिंटू औरी बोल चिंटू उधर बगवान से क्या मांगा तुमने बता दूंगा तो फिर मनत पूरी नहीं होगी होगी क्यों नहीं बैसे एक तरीका मुझे भी पता है क्या अगर तुम नदी में डुक्की लगाओ और पूरे तीन मिनित तक पाहर न निकलो तो तुम्हारी मांग य को अभी वज़ा रहे हो दुक्की लगाने अब यह तो वजाख कर रही थी सुनो दीन कि पूर शुट्री इतना गिर जगा कि हाथ पीर हो सकता है तुम अपनी घड़ी देखं़ा है फ्लीज अभी सुनो मांग दो मिट में भी वी वूरी हो सकती है तीन मिनिट कि अपनी घड झाल ए झाल एव यव स Natomiast नहीं अजने आए झाल एव है करकाराускा आई करकाराक alltid थारे को सावरा करका रहीं कर बन्दने चीं भाने ट। इस पर दो इस पर दो आप ए आप ए ए ए ए मंगला क्या हो क्यों रो रही हो चाहर निकाल के रखती है तुमने मेरी अगर तुम पलॉण यांते तु क्यों कि एधे तुमने मेजार क्यों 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 कि अपने भाग का सुकतु तो हर किसी को सहना पड़ता है अब कभी नहीं बात करूंगी तुमसे कभी नहीं जब से देखा तुमको हाँ जब से देखा तुमको हम तो खोई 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 रहते हैं आज कल रात दिन जागे जागे हाँ जब से देखा तुमको हम तो खोई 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 रहते हैं अपनी गली का पता भूल जाते हैं तेरा नाम लेके किसी और को बुलाते है अपनी गली का पता भूल जाते है तेरा नाम लेके किसी और को बुलाते है ना मरना अच्छा लगता है ना जीला अच्छा लगता है ना खाना अच्छा लगता है ना बीना अच्छा लगता है आज कल रात दिन जगे जगे सोई सोई रे प्यार के प्यारे प्यारे सपनी संजोते ही अकसर अगेल में बैठ के रोते है प्यार के प्यारे प्यारे सपनी संजोते है अकसर अकेले में बैठ के रोते है कभी तर होई तरपाती है कभी आर किसी की आती है कभी शोला कोई भड़कता है कभी दिल बेता भड़कता है ओ आज कल रात दिन जागे जागे सोए सोए रहते है जब से देखा तुमको हम तो खोई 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 रहते हैं खोई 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 रहते हैं अरे माफ कर दो ना यार बात मत करो मची कहा ना अनार कली अनार कली अनार कली कहा चूपी हो रही हो किसे टूट रहे हो बार बार नीची क्यों जा रहे हो बहुत छोटी क्या इतनी बढ़ी है को इतना बताता है तुम पहले अग्मियों जो बच्ची को यू बता रहे हो इंसान की नहीं है फिर किसकी है साप की मेरी सोनी मिल गया जाप मेल गया है हुष दागदेवता यह आप ही किर्पा है कि उनका हाथ इनके कंधे पर आ गया और इनका बच्चा उनकी गोध में आ गया जैहो दागदेवता आए इदर आए कि इतना परिशान किया तुन्हें मुझे आनार कली मैंने इसे पकड़ लिए आप उसे छोड़िये ना कि आपके खेतों जंगली हाथ ही कुछ गया है क्या रुद्ध हां तुम कर से बंदूग लेकर आओ और तुम हांके बालों को बलाओ ज़्याओ जाओ तुम्त अश्य बजवाओ बंपढ़ाँ के चलुआओ जाओ उलकी दुट ज़्याओ, टुम्त दूङलाओ के बालों के ओू। बल्टलों के लुछव़भर? ज़्याओ, लुट धुटच ज़्याओ, ऊत्शे जाओ, बल्ल्टलाओ diarrू जबलगच मदल ज़्याओ गज़ गूँकी आषक लो गज़ ज़िए ठिका वो रौप ठुट जुट जुट… एहाâte पहाँ. कि कि कुे हो जुट, है गुट! पहाँ, कि कि कमसे चेहाँ जुट! यि वे डोंजा उता जे संवा प्राइब॥। भी प्राइब॥। निए… worker जुछ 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 टूँ घूँ अड़ Sh shows क्षिछ थारो क्षिछ सुष काली स्टाट करो कर दोज गकर व्हाल सुन स्टाट कर दून नगुई स्टाट कर तूनेत दूने back अजया अजया अजय ऐट टो चूज़ ऑट अजया टूज़ आगक उज़ नह पुछ टूगर केप्श हमागा छूँ के अज़ लुछ दोजी, अप्ना पेर, दोजी फिर में दखते हैं दोजी, समय नहीं, जल्दी कहाँ, जल्दी कहाँ दोजी, फोड़ाँ, फोड़ाँ फोड़ाँ सकता अच जढंट? सुasında अरी, ऑाता पाता, भीछaltra और्य करोजाँ ऑेना आपटे जल्दी कहाँ थोज़ाँ, इसर एती पेज़ाँ दो जो झाल अब्सक्राइब दोक्तर मंगला सोलंखी MBBS काविवा चिरंजीव अबे विष्नुक प्रतापसीन LLP त्स बेटर मंगला कैसी है अच्छी है अंकल हलो अंटी हलो बेटा कौन है अभाई इंदर भाया का बेटा इंदर का बेटा उम्मिद करता हूँ किसका बाप जेसा नहों अभाई तुम वह क्या कर रहे हो बेटे एक मिनिट दादी मा एक मिनिट यो सारी आ क्या आपकी सारी आप बहुत अच्छी है तभी तल्वारी में रखी है ना उससे क्या फायदा दादी मा चलो इन में से एक पहन लो और फिर आपर में काट देने जाएंगे काट वह तो सारे के सारे भेज दिये अपने ननंद को काट दिया आपने वह उनकी हाँ तो खुछ आके देना पड़ेगा नहीं बेटे वह तो शायद दर्वाजे से ही लोटा देंगे अजी ऐसे कैसे लोटा देंगे आखिर अभेंधर विश्नुपताब सिंग नाम है मेरा कम होन दादी मा यहां तक आकर बिना काट दिये हम वापस नहीं जाएंगे कौन हो दर हां कोई भी तो नहीं मुझे तो अस बंबाई वाली का आवाज सुनाई दे रही है आपको तो हर वक्त उसी के आवाज सुनाई देती है पापी दादी माँ ठीका करो हर काट देता हूं मुझे इसकी आवाज सुनाई दे रही है सर पर जल्दी पानी डालो जल्दी डालो पानी डाल रही हो पानी डालो सर पर पानी डालो जल्दी जाओ पानी लेकर आदी हो ये बच्चे तुमारे भाया के साथ मेरा ब्या दुबारा रचा रहे हैं बेती बातों को भूल कर आने की कृपा करें नमस्ते दादी मा और दादा जी के जीवन का ये बड़ा ही शुब दिन है सारा गाउं घर में चमा होगा पर घर की एक लौती बेटी और दामा जी नहीं होंगे तो अधूरा सा लगेगा प्लीज जरूर आईएगा साब जी साब जी साब जी बान पर दरार पड़ गई है सारा गाउं उसी तरह भाग रहा है जर्दी करो जर्दी करो जर्दी थेरो अगर पाने के सबहाव करोकना है तो हम सब मिलकर उत्तर पर दोड़ाव करोकना है और सब्सक्राव कर देते हैं मेरे खेत बरबाद होते हों तो हमारा गाउं सलामत रहना चाहिए हाई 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 कि का जा रही हो जी वो साथवलों के घर में शादी है सब लोग वहीं गया है इसलिए तुम भी जा रही हो मैं भी जा रही हूं अगर आप इचासेते तो तुम लोग का तो खून सफेद हो गया है हुआ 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 हु आओ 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 एक दूजे को इतना प्यार दे ये सांसे ये जीवन ग्वार दे ना कभी ओ जुदा ना कभी ओ जुदा उम्र भर साथ में हम रहे चूड़ी रे चूड़ी रे पहनू पिया की चूड़ी रे दिल से दिल जो मिले दिल की बात हो गई बेकरारी बढ़ी मुलाकात हो गई कहीं पायल बजी खन की चूड़िया कहीं पायल बजी खन की चूड़िया चूड़ी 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 पहनू की पिया की चूड़ी चूड़ी तेहरा सज्चा कि मैं हिन्दी रच्छा कि ले जाएगा मुझी अपना बनागी आएगा कभी न कभी मेरा पिया चुरी, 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 चुरी जोड़े से नहीं जोड़ा जाए दिल से दिल का नाता तोड़े से नहीं तोड़ा जाए दिल से दिल का नाता है चोड़े से नहीं तोड़ा जाए दिल से दिल का नाता सैया, सैया, ताम ले मेरी बैया, पडू में तेरे पया कारी अमरू सात रहोंगे पंके तेरी सैया चुरी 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 पहनोगी पिया की चुरी चुरी कर दो कर दो मिल के कभी ना बिछडे धर्ती अंबर चांद चकोरी बिन पांधे ही बन जाती है दो सासों की दोरी ए मिल के कभी ना बिछडे धर्ती अंबर चांद चकोरी बिन पांधे ही बन जाती है दो सासों की दोरी नेन ये नेन तीरी मीरी नेन सोई न जागी सारी सारी रेन जब जब दिखो तुझको आई जी आखो चेन चुडी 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 चु अब है अब यहीं सभी वक्त है इस वक्त दादा जी बहुत खुश है जाओ जाके उनसे मंगला का हाथ मांग जाओ जैसी खुशी इस घर में फैल गई है मालिक यदि वैसा ही कोई शुबकारिय उस घर में भी हो जाता तो आनंद आ जाता अब इस घर उस घर मत कर गंजो अब दोनों गर एक ही हो गए है अरे कहा माले अभी तक रुद्र बाबु का गुस्सा शांत कहा हुआ है फिर भी दोनों घरों के बीच अगर रोटी बेटी का व्यवहार भी हो जाता तो आनंद में और आनंद आ जाता क्या मतलब अब देखिए ना पहले इस घर की बेटी उस घर में भी आई गई याने अपनी माल की मगर बदकिसमती से उस घर की बेटी इस घर में भी आई जाए यानि अपनी शांती बिटिया का बेटा अमरीका से वापस आ रहा है अचल और जैकुमार बाबु की बेटी जि तो दोनों घर फिर से एक हो जाएंगे वैसे बात तो ये ठीक है रहा है विश्णू एक शादी में हम बिछड गए थे दूसरे में फिर से मिल जाएंगे क्या कहते हो मेरे लिए तो इससे बढ़कर खुशी की बात और क्या हो सकती है लेकिन इसमें मर्जी मेरी नहीं जैकुमार की पूछनी चाहिए कैसी बात कर रहें बाओ जी आप मुस्से जादा हक तो मंगला पर आपका है अब बिल्कुल देर मत करो भे इससे पहले की बात काबू से बाहर हो जाए जल्दी जाके अपनी बात कर लो जाओ बाबुजी एक जीजग के साथ एक डर के साथ बरसों बाद मैंने इस घर में कदम रखा आज ये रिष्टा जोड़कर आप सभी लोगों ने मुझ विध्वा का आंचल रंग दिया तो विरेंद्रव अच्छा समूरत देखकर सगाई कर देते हैं नहीं विष्णू सगाई हमें रास नहीं आती हम तो सीधा शादी का मूनत निकालेंगे ठीक है पानी वारी जगा यहाँ पाले दो जेक मार गोविन्द यह लेलो जे आवीट बड़ा भाई जी दादा जी इधर आओ इधर आओ इधर आओ इधर आओ इधर आओ इधर गोश्याद्रे इन दोनों घरों की खोशिया तुमने वापस लोटा दी हैं। मेरा पोता होने के नाते तुमने मेरे लिए बहुत बहुत कुछ किया है लेकिन तुम्हारा दादा होने के नाते मैंने तुम्हारे लिए कुछ नहीं किया और इसलिए मैं चाहता हूँ कि इस शादी के बाद तुम्हारी शादी की बाराद भी इसी घर से निकले अगर शादी के लिए कोई लड़की ढूंड ली हो, तो बैटे मुझे बताओ, मैं वादा करता हूँ, कि तुम्हारी पसंद की लड़की से ही तुम्हारी शादी करवाओंगा, ठीक है, ठीक है, जी, एक और बात, तुम चाहते थे न, कि ये चेन मैं अपने हाथों से तुम्हे पहना हूँ, जी, आओ, बैटे, बैटे, आज के बाद कभी भी, मेरे बैटे के कभी मुझे महसूस नहीं होने दिना, नहीं, जी दिरूट, कभी नहीं, विरेंद परदाब जी खोचल के आए, मुझे से मिलने, अरे ये सूरज कहां से निकला है, लेकिन किसलिए, उन्हें एक अच्छा सा मूरत निकलवाना है, शादी के लिए, शादी के लिए, अरे उनकी पत्नी तो जिंदा है, दोसरी शादी करेंगे, क्या, इसलिए तो वो बिध्वा शांती बेहन का लड़का, और वो तो गया था, अमरीक अपढ़ने, लोट आया क्या, लड़की को ने, मंगला, मंगला, अपने जय कुमार बाबु की बेटी, वो तो विश्नु परताब की पोती है, चतुरवधी जी पोती नहीं, पोती जैसी है, जोगी हो, शादी तो विश्नु परताब जी के हाँ होगी ना, हाँ तो, लगता है बड़े जोरों की लगी है, बिना डबा लिये ही भाग गया, उस दिन पहले रुद द्रबावु ने पीटा, फिर बंबई वाले ने पीटा, आज ये किसी और से पिटवानी की चाल चला है गज्जू लेकिन मैं ये नहीं होने दूँगा, क्यों नहीं होने देंगे चतुरवेदी जी, आज तो विश्नु जी के घर में बाद पक्की होई है, अच्छा, हाँ तो, बाद ही पक्की हो गई, बिल्कुल पक्की, बेवकूप समझा है के तूने मुझे, मैं चतुरवेदी हूँ चत पक्की है, अगर तू कहें दोनों एक हो सकते हैं, तू मैं मान जाओं कि दोनों एक हो सकते हैं, लेकिन विश्नु परताब और भीरेल पताब कभी एक नहीं हो सकते हैं, ये नामुम्किन है, अगर गर फिर जाएं, और दोनों एक हो जाएं, लेकिन शादी के मंड़ में फिर मेरी बाद याद रख ले तू भी याद रख ले शादी का मूरत निकालने के लिए कहा था तू तो अप्शकुन कर रहा है ना लाएक इसके भाविश इंद्खावेसे हर बार अशुबु बोलके मार खाते हो तुम्हारा शुब दिन कब आएगा चितुरवेदी तोड़ दिया रे चारम तरफ से दूसरों की किस्मत का हाल पढ़ने जे पहले अपनी किस्मत का हाल पढ़ लेता रे चतरवेदी ये मिठाईया उंकी का दे देना ठीक है जी हां हमें पता चलिया मंगला दीरी का दूला कौन है कोन है वो थांसम है फॉब बड़ा दिखा है अचल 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 नाम है अचल अचल अचलं ये अचल कौन है जिससे तुम्हारी शाधी तेह हुई है शादी लेकिन मेरे शादी तेकी किसने नाना जी ने और तुमारी मामी नारी ने लड़की की मां शांती बुआ ने पेरे नाना ने और सब ने अभे सिना तुमने चांती बुआ जी का पीटा अचल जो फॉरे में पढ़ रहा है उसके साथ मेरी शादी होगी इसमें फॉनी क्या है और नहीं तो क्या पता नहीं वह कौन है कैसा है वैसे भी शादी करने के लिए एक दूसरे से मिलना एक दूसरे को समझना या फिर हम दोनों की तरह एक दूसरे से प्यार करना बहुत ज़रूरी है न क्यूं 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 हसकी हो रहे हो तुम यह सुनकर कि हम एक दूसरे से प्यार करते हैं यह टुरू आ कि एक और नहीं तो क्या यह गलत फ्यमि में कैसे होगी कि मैं तुम्से प्यार करता हो देखो जब से आयो किसी ना किसी तर्म आ रला रहे हो अब बस करो या में संदकी का सवाल है चलो चल के poquito से कहते ।कि हम एंडूसे से प्यार करते और उनकी तरह तुम्हारे साथ भी मजाग किया था मैंने मंगला जिसको तुम प्यार के रही हो गलत समझ रही हो तुम मैं मैं गलत समझ रही हूँ जब भी हम तुनों की नोख्चों के बीच तुमने मुझे हराया मुझे ऐसे लगता था कि तुम से हार के भी मेरी जीत है हस्ते केलती मुझे डूलाने के लिए जब तुमने मेरी तस्वीरे कीची मैंने समझा कि मैं तो तुम्हे दिल में बस गई हूँ और जब तुमने सब से खाऊ कि तुम साइकलरीस हार गए और मैं जीत कई उसमल मुझे युकीन हो गया कि मैंने तुम्हारे दिल में जगा कर लिए लेकिन अब पता चला साइकलरीस नहीं तुम्हारा प्यार जीतने में हार गई बस एक बार एक बार मेरी आखों में देख कर काऊ हम इतने दिन साथ-साथ रहे क्यों कीसी वीपल तुम्हें यहीं नहीं लगा कि तुम्हें मत्सी प्यार करते हूँ नहीं यह क्या मजबूरी है यह कैसी दूरी है कैसा यह मेरा प्यार है सुजा यह कैसी है यह कैसा नसीवा है इस जीत में तो हार है रोना जो चाहूं भी तो मैं रो न पाऊं क्या चोट खाई मैंने कैसे बताऊं क्या चोट खाई मैंने कैसे बताऊं रुलाया तेरे दिल को तुझसे बेरुखी कर ली पेपसी थी मेरी तुझसे तुष्मनी कर ली पेपसी थी मेरी तुझसे तुष्मनी कर ली तुम तीनों यहीं पे काम करोगी तुमहां कौन देखेगा जाओ जल्दी जाओ जाताओ अब है अब तो शादी की तैयारियां भी कितनी शहंदार तरीके से हो रही है हां होनी भी चाहिए आखर विश्णु प्रताप सेंग के परिवार में शादी हो रही है कहीं कोई कमी नजर आखर नहीं आनी चाहिए मेरी तरफ देखो और कहो है कि यह मंगला की शादी हो रही है विटे अरी क्या मा तुम तो यसे बता रही हो जैसे मुझे कुछ पता ही नहीं बेटा मैं तेरी मा हूं क्या तेरे दुख का अंदाज़न नहीं है मुझे तेरे होटों पे हसी तो है प हाँ मा मैं मंगला से बहुत प्यार करता हूं हम दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं यह दस दिनों का साथ ऐसा लगता है कि मैं उसे बर्सों से जानता हूं जैसा मेरा कोई रिष्टा हो उसके साथ अभे तूसे इतना चाहता है क्या उसके बगार तुझी पाएगा पिटा हां इधर आमा देख इतने सालों बाद इस घर में खुशियां लोट आई हैं दादा जी फिर से अपनी बहन को मिल सकते हैं और शांती बुआ का देख मां पूरे 25 साल बाद उनके चहरे पर हसी दिखाई दी है अब अगर मैं कुछ कहूं तो यह दो परिवार आपस में फिर लड़कर एक दूसरे को मार डालेंगे और मैं अपनी एक खुशी के लिए सब की खुशियां नहीं चीन सकता मां और अगर मंगला ने तुम से यह पुछा कि इन सब की खुश्यों के लिए तुम मेरे प्यार को क्यों ठुकराना चाहते हो तो तुम क्या जवाब दोगी मैं मंगला से क्या चुका हूँ कि मैंने उसे कभी प्यार नहीं किया अकर उस दिन मैंने या तुम्हारे पिता जी ने भी परिवार के बारे में सोचा होता तो शायद आज तुम्हारी आखों में मुझे आंसू ना देखने पड़ते नहीं मा प्लीज एक दू दिन की तो बात है उसके बाद हम मुंबई लोड़ जाएंगे धेर सारी यादे लिए और उन्हीं आदों के साहरे में जी लूंगा मा अभे अगर तु मेरा बेटा ना होता तो आज मैं तेरे पाउँ छू लेती अरे नहीं मा मा के हाथ सिर्फ आशरवाद दिनी के लिए होते हैं माफी मांगने के लिए नहीं जा मा मंगला को दुलहन बना उसे आशरवाद दो वो हमेशा खुश रहे अजया आशरवाद दो नहीं मांगने के लिए तुम्हाद के लिए अब एशी शिर्वाद देते न है अच्छा होता है तुझे सूट से लवा दूगा फिकर मत कर सूट पर ये माला कैसे पहनूंगा है वैसे चलो ना भाबी रुद्र चलो उठो वहां वह इंद्रपताप का बेटा भी होगा जिसे देखते मेरा खून का उलटता है रुद्र व्याह मेरे बेटे का हो रहा है तुम्हारे भांजे का चल कर उसे अशिरवाद नहीं दोगे चलो ना भाया अब चली में आता हूं तुम्हीं जोईन के साथ है चलो चले मुन्ना आज़ा कि अ कि अभाले कई खून कोई था था तुम्हारो ग्यादो जाए तुम्हारो खून कोई तत्ष्या फुम्हारो खूनके अहारो जो तो、 कि नहीं प्वाला कुए जोगे अज़े जोगान दूनके और तो, कि पूर मुरता हूं जाए जोगा था बबारखो, बबारखो अभई भाया, भाया, भाया भाया भाया, मंगला दीने आपके लिए ये चिठ्थी दी है मंगला ने? हाँ, पहले तू गुसे में थी, फिर रो रही थी, फिर वो अटेची उठा के कहीं चली गई क्या हुआ भैं मंगला चली गई है गोविन दादा किसी को खुछ पता नहीं चलना चाहिए मैं किसी भी तरह उसको वापस लेकर आता हूँ कर दो आए कि बीते जारे जजमान कन्या को बुलाएं ना कहा है मंगला बुलाओ उसे घर में नहीं है तो फिर में नहीं है क्या मतलब चलो विट्या तुम्हें ममी बूला रही है एक में ठाए लो ऑगला का है चलो बीटिया मंगला कहा है भाइया के लिए चिट्टी छोड़के चली गई अब है कहा है वो भी दीदी के पीछे चली गए मना किया था मैंने यह रिष्टा मत जोड़ो लेकिन किसी ने मेरे बात नहीं सुनी अब देख लो नतीजा रद्र पताप एक मिनिट जैसा बाप वैसा बेटा वो दुलन को वेदी की आग में जोग कर चला गया था और यह दुलन को वेदी पर से भगा कर ले गया है ऐसा नहीं पहले कर लियोती थी नौबत कभी नाती और आप लोग नहीं से कोई मत जाना मैं दुलन को भी वापस लेगर आता हूं और तुम लोग शैनाई यही पर बजाना पहले शादी की उसके बाद मातम की हाथ चड़ो मंगला यह जो तुम कर रही हो गलत है प्लीज प्लीज वापस नहीं है प्लीज वापस नहीं है प्लीज वापस चलो मेरे साथ ठीक है मैं चलूँगी जिर्फ एक बार कह दो कि तुम उस्ते शादी करोगे मैं मर जाओंगी लेकिन किसी और के साथ शादी कभी नहीं करोंगी कभी नहीं मंगला यह शादी से सिर्फ हम खुश रह सकते हैं क्या तुम यह दोस्रों की खुश पीरेंजर परताब यह मेरा जूता उठाओ और इससे आज मुझे बहुत मारो सबके सामने मुझे आज इतना मारो के आज के बाद कोई भी मुझे अपनी बराबरी में नहीं भिटाए ताकि सारी दुनिया को पता चले कि मेरा खुली गंदा है बाजी शाद हो जाईए पीटा वो जो नाला एक निकला और आज ये पोता और ये इसमें अभए बाबो का कोई दोश नहीं तुम चुप रहूंगा मैं चुप नहीं रहूंगा इतने दिन अभए बाबु चुप रहे और उसका नेतीजा यही हुआ कि आप उनके पीट पर भला पुरा बोल रहे उनको असली बात तो यह है कि अबय बाबो और मंगला बिटिया प्यार करते हैं एक दूसरे से शादी करने वाले थे दोनों लेकिन इतने में रिष्टाता है हो गया मगर आप लोगों के खुशी के लिए अबय बाबो ने अपने दिल पर पत्थर रख लिया अपने प्यार का था कि आप दुनों के परिवार में फिर से मेल हो जाए यह यह क्या कह रहे हो गोविंद मैं सच कह रहा हूं बाबुजी सोलाने सच कह रहा हूं वह मंगला बिटिया नहीं मानी उसे लगा कि यह पाप है यह महापाप है कि मैं प्यार किसे और से करूँ और शादी किसे और से करूँ ऐसे कभी घर नहीं बसते साब जी घर बर्बाद हो जाते हैं इसलिए वह घर चोड़की चली गई और जाते वक्त यह चिटी चोड़ गई मेरी बात तो जो तुम अपनी मा से कह रहे थी तुमारी टारीका और एक पर्णा पड़ा है मैंने जिसमें तुमने सिर्फ हमारे प्यार की बारे में लिखाया है मैं जानती हो तुम मुझे चाहते हो प्यार करते हो तुम मुझसे क्यों अब है क्यों दोका दे रहे हो प्लीस इस समय मुझ में तुम्हारा नाम अपने दिल पर लिखती है जिससे अब कोई नहीं मिटा सकता कोई नहीं मंगला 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 तो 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 भी अपने बाप की तरे यहां से भागने के तियारी में था नहीं रूद्रा तो मुझे गहलत समझ रहें क्या समझनी कोशिश करूँ पश्पंस इ मेरे खर की बहु पर मजब डालता है हां मारो स्टाले को करूँ करूँ No एाँ! एगाँ! क nou के था बाव अह अह नह अह पर लड़ का जय ये, कि तब़ दो की खुग कि जय झाय वह ँट बमंळा ruffी को हुफ हुफ बमंळा हुफ हुफ बमंळा हुफ अबे ? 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 इगए ? जोड़ी डूटी ! यह क्या कर भिया तुम अनुद्र है जड़िए आज से लादा जी लखीन करो मैं मुझ्या को घर ले जाने के लिए आया था यानता हूँ बेटे सब चांग गया हूँ वगर देरी से बेटे तुम अपनी जान की बाजी लगा कर हम लोगों को मिलाना चाहते हो मैं आज तक प्यार करने वालों की भावनाओं को समझ नहीं पाया पहली गलती अपने बेटे के साथ कर बैठा दूसरी तुम्हारे बेटे तुमने मुझसे कहा क्यों नहीं जब मैंने तुमसे पूछा और बताते तो क्या करते हैं अरे मार पीट और खून खराबे से जिन्दगी की गुति सुलस्ती नहीं है और उलग जाती है तू बता आज तक नफर से हमें क्या मिला अपनों को हमेशा के लिए खो दिया और अपनों से ही हमेशा दूर रहे सच्चे प्यार के आगे तो मंगला तुम्हारे ही घर की बहु बनेगे जयो विश्नु परताब जी जयो विरेंद परताब जी आए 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 रामबरम चतुरवेदी साभ आए अरे उस दिन आप लोगों ने मुझे पीटा तो मैं शहर चला गया था इलाज करवाने के लिए लोटकर आया तो पता लगा कि आप लोग एक हो गया है आए रामबरम चतुरवेदी की भवश्वानी जूटी निकल जा मुझे एक ही नहीं होता तो आए नमस्कार प्रभू अंदर तो आए बापरे आपने ही बोट परमानत मुझे मैं भूल नहीं सकता मैं चलता हूं अरे चतुरवेदी जी नहीं या मैं त्रवेदी हो गया हूं अरे अंदर तो आए एक शतुर रहेगी थी देखे अमनों सब एक होगा अभी सुनिये मैं ने दोनों को अलग किया था अब मैं ही दोनों को मिला रहा हूं देखिये सीता राम की जोड़ी अब जल्दी इनके शादी का महुरत निकाल दीजी शादी का क्या अब तो मैं सुहा सुख दुख सदा मिलके सहे कुछ तुम कहो कुछ हम कहे सुख दुख सदा मिलके सहे इक दुझे को इतना प्यार दे ये सासे के जीवन वार देना कभी ओ जुदा उम्र बर सात में हम रहे कुछ तुम कहो कुछ हम कहे सुख दुख सदा मिलके सहे े ये इतना प्यार करते ला देना बरसके सहे को आई एक द दुख सदा मिलके रहें दिवस्ते प्यार दे मैं सब्स्तना भाड़ा इतना प्यार श्रतना प्यार रहें मिलन की रात हो, मिलन की बात हो, लबों पे हो हसी, हाथ में हाथ हो मिलन की रात हो, मिलन की बात हो, लबों पे हो हसी, हाथ में हाथ हो हमें जीना है सब के वास्ते हम छोड़े ना सच के रास्ते ना कभी हो जुदा उम्र भर सात में हम रहें कुछ तुम कहो, कुछ हम कहें